सरकारी जमीनों में हो रहा अवैध निर्माण, भूमाफिया सक्रिय, जिम्मेदार अधिकारी सुस्त। पेयजल पाइपलाइन के ऊपर अवैध निर्माण, आरोपियों के विरुद्ध वाद दर्ज। बाँदा बुलंद हौसला और माननीय तक पहुँच के कारण दबंग भूमाफियाओं द्वारा सरकारी जमीनों में लगातार कब्जे किए जा रहे हैं। भूमाफियाओं ने जल संस्था की मुख्य पाइपलाइन के ऊपर व्यावसायिक भवनों का निर्माण करा लिया। अवैध कब्जा और अवैध निर्माण की लगातार लिखित शिकायतें मिलने पर जिम्मेदार प्रशासनिक अधिकारी द्वारा आरोपी भूमाफियाओं के विरुद्ध वाद दर्ज कर मामले की इतिश्री कर दिया जाता है। ताजा मामला जनपद बाँदा के तिंदवारी ब्लॉक के अंतर्गत ग्राम पंचायत खपिटहा कला का प्रकाश में आया है, जहां तालाब की जमीन में दबंगों द्वारा अवैध व्यावसायिक निर्माण कराया गया है। गांव के वरिष्ठ गोरे सिंह ने कुछ दिनों ही पूर्व जिला अधिकारी बाँदा तहसीलदार पैलानी राजीव कुमार निगम को रहे अवैध निर्माण के संदर्भ में शिकायत पत्र सौंपा था, जिस पर कोई कार्रवाई न होने के चलते जिसकी शिकायत मुख्यमंत्री के पोर्टल पर भी की गई थी। मुख्यमंत्री कार्यालय द्वारा मामले को संज्ञान लिए जाने के बाद आनन फानन में हरकत में आए तहसीलदार ने हल्का लेखपाल द्वारा जांच कराकर दोषी पाए जाने आरोपी को भूमाफिया के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का निर्देश दिए थे। लोगों ने बताया कि ग्राम खपटा कला के दबंग लल्लू यादव पुत्र चुनकवा यादव, जागेश्वर यादव फौजी पुत्र रामजीवन यादव, खसरा नंबर बत्तीस पंद्रह, जिसमें तालाब दर्ज है। तालाब की जमीन में अवैध निर्माण करा रहे हैं। निर्माणाधीन मकान के बीच में से जल संस्था की मुख्य पाइपलाइन बिछी हुई है, जिसके द्वारा पूरे गांव को जलापूर्ति की जाती है। उसके ऊपर ही निर्माण कार्य हो रहा है, जिसे लेखपालों की जांच के उपरांत सही पाए जाने पर तहसीलदार राजीव निगम ने धारा तिरसठ के तहत मुकदमा दर्ज करवाकर निर्माण कार्य को तत्काल रुकवा दिया है। आज उक्त अवैध निर्माण के संदर्भ में पत्रकारों ने रूबरू होते हुए तहसीलदार पैलानी ने बताया कि आरोपियों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज करवा दिया गया है और शीघ्र ही अवैध निर्माण गिराया जाएगा।
राहुल सिंह खपटिया कला।
ये कौन सा गांव है? ये जो कब्जे ज़मीनों में बताए जा रहे हैं किस प्रकार कब्जे क्या मामला है?
अवैध कब्जे हैं।
ये कैसी ज़मीन क्या है की ज़मीन है किस?
यहाँ से पाइपलाइन भी गई है यहाँ तलैया दर्ज है नक्शे में पूरा सब कुछ है और अभी तक कोई कान कार्रवाई नहीं हुई।
हाँ। इसकी शिकायत की गई है?
हाँ जी।
अच्छा फिर?
पूरा मतलब मेरे पास वो भी है ए, एप्लीकेशन भी है।
अच्छा यहाँ के पशु अस्पताल में भी कब्जा है सुना है?
जी है।
उसमें भी है कब से है कब्जा?
ये काफ़ी दिन हो गए।
कभी कोई अधिकारी आया उस पर?
कभी नहीं आया काफ़ी बार कंप्लेन भी हम ही लोगों ने किया।
शिवरन सिंह खपटिया कला।
ये कौन सा गांव है? ये अवैध कब्जे हैं इधर ज़मीन में तालाब किनारे क्या है ये पूरा मामला क्या कहते
अब आप देख लीजिए पाइपलाइन भी पड़ा है तलैया भी नक्शा है खसरा खतौनी सबके सामने है। हमारी भन मानी जाए पूरे गांव में सर्वे करा लिया जाए।
अच्छा तो ये इसकी शिकायत कहीं की गई?
हर जगह किया इन्होंने सब।
अच्छा फिर उसमें क्या कुछ ऐसा कार्रवाई हुई अभी तक कुछ?
अब ये वो बताएंगे सामने हमें जितना पता है उतना बता दिया। आइए भैया।
बाँदा से UP24 News के लिए योगेंद्र प्रताप सिंह की रिपोर्ट।